आत्मा की खोज, अनंत शक्ति, आनंद और शांति, ईश्वरीय भक्ति के लिए जुड़े रहें हमारे चैनल से। आपका अपना चैनल गुरु अशोक तिवारी, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम। श्री गणेशाय नमः। प्रिय बंधुओं, द्वारकापुरी में महाराज उग्रसेन का दरबार लगा हुआ था और उस दिव्य दरबार में सभी यदुवंशी, भोजवंशी, वृष्णवंशी तथा शनिवंशी क्षत्रिय विराजमान थे। वहां पर विषय चल रहा था कि मुनि दुर्वासा ने जो श्राप दिया है कि मूसल के द्वारा समस्त यदुवंशियों का विनाश हो जाएगा, तो इस श्राप से कैसे बचा जाए। उपस्थित सभी क्षत्रियगण महाराज उग्रसेन से प्रार्थना करने लगे कि महाराज, अब आप ही इस संपूर्ण सभा में सबसे अधिक ज्ञानी और बुजुर्ग हैं। इस बिना बुलाई हुई विपत्ति से हम कैसे बचें? आप ही कोई उपाय सुझाइए। तब महाराज उग्रसेन कहने लगे कि ये बिना बुलाई हुई विपत्ति नहीं है। अरे इस विपत्ति को तो निमंत्रण देने ये सांब और उसके साथी गए हुए थे। इन्होंने तो निमंत्रण देखे उस विपत्ति को बुलाया, अब उसका फल कौन भोगेगा? और इस दुष्ट सांब को तो हर हमेशा मजाक सूझता है। शास्त्रों में कहा गया है कि बिना समय के यानी असमय जो कार्य किया जाता है हर हमेशा नुकसानदेह होता है। समय पर किया गया मजाक भी बड़ा सुहाना लगता है। अब जैसे विवाह संबंध जैसा कार्य चल रहा हो, उस समय समधी और समधन बैठे हों, तब समधने अपने समधी जी से नाना प्रकार के परिहास करती हैं, लेकिन कोई बुरा नहीं मानता। उसी प्रकार से जैसे कि किसी के अंत्येष्टि का समय हो और कोई व्यक्ति मंगल गीत गाने लगे, तो सभी उपस्थित लोग उस मंगल गीत गाने वाले के ऊपर नाराज हो जाएंगे। ऐसा ही इन ग्वालों तथा ये सांब के साथ में हुआ।
कि जिस समय ये उन महर्षियों से मज़ाक करने पहुँचे थे तो उस समय क्या था कि वे सभी ऋषि और मुनि भगवान का भजन कर रहे थे और इन्होंने जाकर के उस भगवान के भजन में विघ्न कर दिया। इन्होंने उनसे मज़ाक कर दिया, पूछ लिया कि इस गर्भिणी स्त्री के गर्भ में क्या है। तब और ऋषि तो शांत प्रवृत्ति वाले थे तो ये जानकर भी चुप रहे कि ये ग्वाल बाल लोग असत्य कह रहे हैं, लेकिन दुर्वासा मुनि तो बड़े क्रोधी हैं, सो उन्होंने श्राप दे दिया। अब जब श्राप दे दिया है तो उसे भोगेगा कौन? हम ही लोग भोगेंगे। तब वे सभी उपस्थित सदस्य हाथ जोड़ करके और महाराज उग्रसेन से कहने लगे कि प्रभु, आप ही सबसे बुज़ुर्ग हैं, ज्ञानवान हैं, हम आपसे प्रार्थना करते हैं कि इस विपत्ति से बचने का कोई उपाय तो आप हमें बताइए। तब महाराज उग्रसेन कहने लगे कि समस्त विपत्तियों से बचने के उपाय होते हैं कि हम आज से बुरे काम ना करें। सभी क्षत्रिय अपने पुराने बैर भाव को भूल करके एकता से रहें और हम ऐसा कोई भी कार्य ना करें जिससे हमारे देश और समाज का अहित होता हो। सदैव हम परोपकार के कार्य करें, ऐसे कार्य करते रहें जिससे हमारे देश और हमारे समाज का भला हो। धर्मशास्त्रों में जो नीतिगत बातें बताई हैं, हम उनके अनुसार अपने जीवन को चलाएँ। हमारी एक आज्ञा और अति बहुत ही विशेष है कि आज से कोई भी क्षत्रिय मदिरा का पान नहीं करेंगे और जो भी क्षत्रिय मदिरा का पान करेंगे, उनको हमारे द्वारा दंड दिया जाएगा। यह सभी बातें महाराज उग्रसेन ने वहाँ उपस्थित क्षत्रियों के समक्ष रखी, जिसे सभी क्षत्रियों ने सहर्ष स्वीकार कर लिया। बंधुओं, आज के लिए बस इतना ही। शेष कथा फिर हम किसी दूसरे भाग में आपकी सेवा में लेकर के प्रस्तुत होंगे। आज्ञा दीजिए, धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम जी की।